हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग। आपका हमारे इस YouTube channel Learn and Crack में आप सभी का स्वागत है। तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे Life process का पार्ट टू, जिसमें हम बात करेंगे respiration. पिछले क्लास में पार्ट वन में हम लोग बात किए थे कि न्यूट्रिशन होता क्या है, human बीइंग में डाइजेशन कैसे होता है, है ना, ऑटोट्रॉफ, हेट्रोट्रॉफ, हम फोटोसिंथेसिस, ये सभी के बारे में बात किए थे कि फूड हम लोग कैसे खाते हैं, उसका डाइजेशन कैसे होता है, उससे एनर्जी कैसे मिलता है, ये सभी हम लोग बात किए थे। मैं बताया था कि पिछले क्लास में कि जो भोजन खाते हैं उससे हमको डायरेक्ट एनर्जी नहीं मिलता, उसको एनर्जी करने के, एनर्जी निकालने के लिए उसमें ऑक्सीजन को डालना पड़ता है। ऑक्सीजन उसके रिएक्ट करता है प्रेजेंस में, फिर एनर्जी रिलीज़ होता है। कैसे होता है मैं जब respiration पढ़ेंगे तब बताऊंगा, ऐसा बोला था, ठीक है। तो अब हम पढ़ रहे हैं respiration, तो कंटिन्यू करते हैं respiration. अगर आप लोग उसको पहला पार्ट को नहीं देखे हैं तो अच्छे से देख लें, क्योंकि कंटिन्यू करेंगे तभी समझ आएगा, नहीं तो नहीं समझ आएगा, ठीक है। क्योंकि पार्ट वन को नहीं देखे पार्ट टू को देखेंगे तो दोनों एक दूसरे से लिंक रहते हैं ना। तो पार्ट वन को देखें फिर पार्ट टू को देखें। मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दे रहा हूँ पार्ट वन का लिंक, ठीक है, आप लोग वहाँ से देख लेना। तो पहले देखते हैं respiration किसे कहते हैं। हाँ बच्चों, ठीक है। तो respiration होता क्या है? Respiration is the process by which food is burn. क्या बोला है? बर्न। देखो भोजन को क्या करता है, भोजन जो खाए है उसको क्या करता है, जलाता है। In the cells of the body with the help of oxygen to release energy. मैं जो बोला था वही है, जो फूड हम लोग खाए हैं उसको ऑक्सीजन के प्रेजेंस में जलाते जलाते हैं मतलब उसको बर्न करते हैं ना, एनर्जी निकालने की प्रोसेस है। किसके प्रेजेंस में? देखो होता क्या है, होता क्या है यहाँ पर जैसे फूड है, है ना, ये फूड हो गया। अब इसमें ऑक्सीजन के प्रेजेंस में गया और उससे क्या किया, एनर्जी ई एनर्जी रिलीज किया, है ना। एनर्जी क्या करता है, release. It takes place in the mitochondria of the cell. और ये कहाँ पर होता है हमेशा याद रखेंगे, एक क्वेश्चन एमसीक्यू फॉर्म में पूछा जा सकता है कि ये जो respiration के प्रोसेस होता है, एनर्जी रिलीज होता है, वो कहाँ होता है, mitochondria of the cells, mito cell के जो कोशिका की माइटोकॉन्ड्रिया में होता है, ठीक है। और ये किस फॉर्म में संचित होता है, मतलब स्टोर होता है, ये एनर्जी एटीपी के फॉर्म में होता है, ये याद रखेंगे। अभी बात करते हैं क्या दिया है, the energy release during respiration is use to make ATP molecule. देखो जो एनर्जी रिलीज होता है वो ऐसे एनर्जी के फॉर्म में हमारे बॉडी में नहीं रहता, वो बॉडी में स्टोर रहता है। और किस फॉर्म में रहता है ये, एटीपी के फॉर्म में। एटीपी का फुल फॉर्म याद रखेंगे, एडिनोसिन ट्राईफॉस्फेट। ए से एडिनोसिन, टी से ट्राई और पी से फॉस्फेट, एटीपी। और एटीपी कैसे बनता है, एडीपी मॉलिक्यूल, एडीपी, एडीपी मतलब एडिनोसिन डाइफॉस्फेट, डाई मतलब दो, तो एडिनोसिन डाइफॉस्फेट पे जब फॉस्फेट या इनऑर्गेनिक फास्फेट क्या करता है, रिएक्ट करता है, अभिक्रिया करता है, तो हमारा एटीपी बनता है। डायरेक्ट फॉर्म में अभिक्रिया को देखें हम लोग, एडीपी मतलब एडिनोसिन डाइफॉस्फेट, डाई मतलब दो, एक फास्फेट और ऐड हो गया इसमें तो कितना हो गया, तीन फास्फेट, तो इससे बना हमको एटीपी। एनर्जी किस फॉर्म में स्टोर हो रहा है, एटीपी के फॉर्म में। तो जो खाना होता है उससे जो एनर्जी रिलीज होता है ऑक्सीजन के प्रेजेंस में, वो एटीपी के रूप में संचित होती है। कहाँ होता है, माइटोकॉन्ड्रिया में, सेल के माइटोकॉन्ड्रिया में संचित होता है, स्टोर होता है। ठीक, समझ आ गया। अब उसके बाद क्या बोला है, energy is store in the cell in the form of ATP. मैं बोला हूँ, सही बोला हूँ कि एटीपी के फॉर्म में हमारे जो सेल्स में स्टोर होता है। ठीक है, व्हेन द सेल्स, क्या बोला है देखो, when the cells need energy, जब सेल को क्या होता है, एनर्जी की आवश्यकता होती है, नीड होती है, तो एटीपी क्या हो जाता है, ब्रेक हो जाता है, ब्रेक हो जाता है। क्या हो जाता है, ATP is break down in the presence of water. तो उसको वाटर के प्रेजेंस में क्या करते हैं, ब्रेक करते हैं, तोड़ते हैं, तो एडीपी और एनर्जी मिल जाता है। सेम, ठीक है। तो एडीपी और एनर्जी, फिर से मेरे को एडीपी मिल गया, मेरे को एडीपी को फिर से फॉस्फेट मिल जाएगा, फिर से एटीपी बना लेगा। तो एटीपी और एटीपी हमारे बॉडी में सेल्स में क्या है, स्टोर है एनर्जी के फॉर्म में। अब हमारे बॉडी को कुछ काम करना है तो एनर्जी चाहिए, तो उस एटीपी जो बन गया है वो क्या करेगा, जैसे हम लोग पानी पीते हैं, हमारे बॉडी में पानी होता है, वो क्या करता है, उसको तोड़ता है, एटीपी को तोड़ता है और एनर्जी को रिलीज करता है, जिससे हमारे बॉडी को ताकत आ जाता है। ठीक है, समझ आ गया। कहीं पर भी समझ आया है तो पूछ लेंगे। ठीक है, उसके बाद देखते हैं types of respiration. Types of respiration में दो प्रकार के होते हैं, एरोबिक respiration, एनारोबिक respiration. ठीक है, एरोबिक मतलब जो ऑक्सीजन के प्रेजेंस में हो, एनारोबिक जो ऑक्सीजन के प्रेजेंस में नहीं होता, एब्सेंस ऑफ मतलब एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन बोल सकते हैं। ठीक है, उसके बाद देखते हैं एनारोबिक respiration को होता है तीन प्रकार के हम लोग डिवाइड कर सकते हैं। एक होता है अल्कोहलिक फर्मेंटेशन, दूसरा होता है लैक्टिक फर्मेंटेशन, तीसरा होता है मिक्स एसिड फर्मेंटेशन। अभी क्या होता है, कैसे होता है, मैं बात करूंगा कैसे होता है, लैक्टिक एसिड क्या होता है, अल्कोहलिक क्या होता है, हम लोग देखते हैं। पहले बात करते हैं एरोबिक respiration. इसकी बात करते हैं एरोबिक respiration. तो एरोबिक respiration जो मैं बताया हूँ सिंपल लैंग्वेज में, जो ऑक्सीजन के प्रेजेंस में होता है, it takes place in the presence of oxygen. ठीक है, याद रखेंगे जो पेपर में पूछा जा सकता है ना कि एरोबिक respiration और एनारोबिक respiration में डिफरेंस क्या है, अंतर क्या है, है ना, पूछा जा सकता। तीन नंबर में जैसे पूछा गया तो तीन पॉइंट आप लोगों को लिखना है। ठीक है, तो इस प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन में होता है, इट प्रोड्यूस मोर एनर्जी। देखो इस प्रोसेस में एरोबिक में मतलब कितना होता है, मोर एनर्जी, लगभग याद रखेंगे यहाँ पर नहीं लिखा गया है, थर्टी एट एटीपी मतलब एनर्जी क्या होता है, रिलीज होता है या प्रोड्यूस होता है। कितने एटीपी, थर्टी एट एटीपी प्रोड्यूस, कितना, थर्टी एट एटीपी, ठीक है, प्रोड्यूस होता है। The end product are the carbon dioxide, water and energy. और सबसे लास्ट में एंड प्रोडक्ट क्या बनता है, क्या बनता है, कार्बन डाइऑक्साइड बनता है, वाटर बनता है एंड एनर्जी रिलीज होता है। लास्ट प्रोडक्ट का इसका यही होता है एरोबिक में। It takes place in the most of organism, सभी ऑर्गेनिज्म में ये होता है। ठीक, In aerobic respiration glucose is converted into pyruvate. ध्यान देखिए, देखो जिसमें हाईलाइट किया गया है पॉइंट को, है ना, सभी को रेड में हाईलाइट किया हूँ, जिसमें क्या हो जाता है, ग्लूकोज क्या हो जाएगा, जैसे देखो जी और ग्लूकोज ऑक्सीजन के प्रेजेंस में पी फोर पायरुवेट में क्या हो जाता है, कन्वर्ट हो जाता है। और ये प्रोसेस कहाँ हो जाता है, सेल के जो साइटोप्लाज्म होता है। साइटोप्लाज्म क्या होता है, आप लोग नाइन्थ क्लास में पढ़े होंगे, अगर पढ़े हैं कि नहीं कमेंट करके जरूर बताएंगे। और साइटोप्लाज्म होता क्या है ये आप लोग कमेंट करके बताएंगे, ठीक है। तो साइटोप्लाज्म में ये सभी प्रोसेस होता है, presence of oxygen. And then presence of oxygen में ही पायरुवेट का किस में कन्वर्ट हो जाता है, pyruvate converted into carbon dioxide, water and energy in the mitochondria. उसके बाद ये कहाँ होता है, माइटोकॉन्ड्रिया में। तो कहाँ क्या क्या बन जाता है, कार्बन डाइऑक्साइड और एनर्जी एंड वाटर, ये सभी चीज़ बन जाता है। रिएक्शन आपको दिखाऊंगा, फिक्र नहीं करें, ठीक है। तो glucose is converted into pyruvate acid in the presence of oxygen, ये कहाँ होता है, साइटोप्लाज्म में होता है। उसके बाद जो पायरुवेट बना है वो माइटोकॉन्ड्रिया में जाता है। कहाँ पर जाता है, सेल्स के माइटोकॉन्ड्रिया में जाता है। उसके बाद जो पायरुवेट है वो किस में कन्वर्ट हो जाता है, carbon dioxide, water and energy में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है, समझ आ गया। अब उसके बाद देखते हैं एनारोबिक respiration. एनारोबिक respiration में क्या होता है, डायरेक्ट समझ सकते हैं, एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन, एक पॉइंट ये बनता है। It is produce less energy, मैं बताया था ये लेस एनर्जी लगभग दो एटीपी बोल सकते हैं, दो एटीपी, हाँ दो एटीपी रिलीज करता है या प्रोड्यूस करता है। द इन प्रोडक्ट आर, देखो उसमें इन प्रोडक्ट क्या था, कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और एनर्जी था। इसमें इन प्रोडक्ट क्या हो सकता है, लैक्टिक एसिड हो सकता है, एथेनॉल हो सकता है और carbon dioxide and energy. It takes place in muscle cell and yeast. Yeast में अगर ये प्रोसेस ध्यान देंगे, यदि ये प्रोसेस मसल्स में होता है तो इंड प्रोडक्ट, देखो एनारोबिक respiration अगर हमारे बॉडी के मसल्स में होता है, मसल के सेल में होता है, तो इंड प्रोडक्ट बनेगा लैक्टिक एसिड, जो यहाँ पर दिया है, ठीक है, लैक्टिक एसिड। यदि यही प्रोसेस अगर ईस्ट के अंदर हो तो ये आ, आ, इंड प्रोडक्ट क्या बनेगा, एथेनॉल बनेगा। कैसे बनेगा मैं डायग्राम दिखाऊंगा, समझ आ जाएगा आपको, बुक में जो दिया है वही डायग्राम है, ठीक है। तो एनारोबिक respiration में होता क्या है देखेंगे। In anaerobic respiration in muscle cells, muscle cells में एनारोबिक respiration कैसे होता है देखेंगे कि ये जो लैक्टिक एसिड बनता है बोला हूँ ना, वो कब बनता है याद रखेंगे। जैसे हम लोग कहीं पर दौड़ते हैं, हम लोग जॉगिंग कर रहे हैं, या फिर मैं सीढ़ी में बहुत बार मतलब क्या कर रहा हूँ, चढ़ रहा हूँ फिर उतर रहा हूँ, चढ़ रहा हूँ फिर उतर रहा हूँ, तो हमारा पैर होता है, हाथ क्या हो जाता है, बहुत दर्द हो जाता है, हो जाता है। या फिर जिम जाते हो तो पहले पहले जिम जाते हो तो बहुत आपको दर्द होता है। क्यों होता है, जैसे उस और जहाँ पर दर्द उसको मतलब टच करोगे तो क्या होता है, बहुत ही दर्द होता है। क्यों होता है, क्योंकि वहाँ पर लैक्टिक एसिड का जमा हो जाता है, मतलब क्या हो जाता है, स्टोर हो जाता है। क्या हो जाता है, लैक्टिक एसिड क्या हो जाता है, स्टोर हो जाता है। और जैसे ही हम लोग मालिश करते हैं, उसको मालिश करते जाते हैं तेल लगा कर, तो लैक्टिक एसिड फिर से किस में बना जाता है, पायरुविक एसिड। तो आप आगे दिखाऊंगा आप लोग को समझ आ जाएगा, ठीक है।
In anaerobic respiration muscle cell glucose is converted into pyruvate. इसमें सिंपल पहला प्रोसेस सेम होता है, ग्लूकोज इसमें भी कन्वर्ट होता है पायरुवेट में, और एरोबिक में भी यही होता था, ग्लूकोज कन्वर्ट होता था पायरुवेट में। And in the absence of oxygen, उसके बाद अब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में पायरुवेट किसमें कन्वर्ट हो जाता है, लैक्टिक एसिड एंड एनर्जी में। ठीक है, समझ आ गया। लैक्टिक एसिड ये कब होता है, मैं बताया था मसल सेल में होता है ये, मसल सेल में ड्यूरिंग इनएरोबिक respiration, जब हमारे बॉडी को, जैसे हम लोग दौड़ते हैं तो हम जितना अमाउंट में हमको ऑक्सीजन चाहिए होता है उतना हमको नहीं मिल पाता, तो बॉडी क्या करता है, जो सेल्स होते हैं उनके पास जो ऑक्सीजन होता है उसकी पूर्ति करता है, है ना, एनारोबिक respiration करता है उस कंडीशन में। फिर, फिर वो क्या करता है, ग्लूकोज पायरुवेट में कन्वर्ट हो जाता है और पायरुवेट फिर से लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट हो जाता है। ठीक है, इसी को एक बार ब्रीफली हम लोग देखते हैं दोनों को, और रिएक्शन को भी हम लोग देखेंगे। तो एरोबिक में क्या बोला हूँ वही चीज़ है, ये क्या होता है, प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन में होता है और produce more energy and in product क्या होता है, ये सभी चीज़ यहाँ पर दिया है। क्या दिया है, वाटर, कार्बन डाइऑक्साइड और एनर्जी। ठीक है, it takes place in most organism, वही चीज़ है। ठीक है, और इसके बाद यही जो बोला हूँ वही है। देखो अभी रिएक्शन को यहाँ पर मेन देखना है रिएक्शन। देखो ग्लूकोज कैसा हुआ, कन्वर्ट हुआ प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन में इन साइटोप्लाज्म। ठीक है, रिएक्शन को कॉपी में नोट डाउन करेंगे, पायरुवेट बनता है। फिर प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन में माइटोकॉन्ड्रिया में होता है, वो कार्बन डाइऑक्साइड एच टू ओ और एनर्जी रिलीज करता है। एच टू ओ मतलब वाटर। उसके बाद एरोबिक हो गया। एनारोबिक में क्या होता है, जस्ट अपोजिट है इसका, एक यहाँ होता है मतलब एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में होता है, और लेस एनर्जी रिलीज करता है, और ये क्या बनाता है, इन प्रोडक्ट लैक्टिक एसिड और एथेनॉल, कार्बन डाइऑक्साइड, एनर्जी बनाता है। ठीक है, रिएक्शन को देखेंगे, मेन हमारा फोकस रहेगा रिएक्शन के ऊपर। ठीक है, आप लोग कहीं पर भी समझ नहीं आया तो बेझिझक बोल सकते हो कमेंट करके, बेझिझक मैं आपको तुरंत रिप्लाई दूंगा। ठीक है, ग्लूकोज, ग्लूकोज होता है पहले तो सभी चीज़ प्रोसेस प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन में होगा, साइटोप्लाज्म में जो भी प्रोसेस होगा वो प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन में होगा, एनारोबिक हो चाहे एरोबिक हो। ठीक है, तो पायरुवेट सिंपल दोनों में जैसे सेम है देखो। ठीक है, अब उसके बाद जो मसल्स में होता है, इन मतलब मसल्स में जो होगा वो एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में होगा, ये क्या बनाएगा, लैक्टिक एसिड और एनर्जी को रिलीज करेगा। क्या होगा, ये मसल सेल्स में होगा। ठीक है, लेकिन यदि यही प्रोसेस अगर ईस्ट में हो, क्या होगा, ईस्ट में हो, तो पहला ग्लूकोज पायरुवेट में बदल जाएगा साइटोप्लाज्म में। ठीक, उसके बाद ऑक्सीजन, एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में ये ईस्ट में, इन ईस्ट देखो यहाँ पर इन ईस्ट बोला तो एथेनॉल, कार्बन डाइऑक्साइड और एनर्जी ये रिलीज करता है। समझ आ गया। तो हमारे मसल्स में बोलेंगे तो लैक्टिक एसिड और एथेनॉल जो होगा कहाँ, ईस्ट में ये एथेनॉल बनेगा। ठीक है, तो यही जो इंडस्ट्री में एथेनॉल बनता है, शराब बनता है, वो ईस्ट की मदद से ही बनता है, है ना, ईस्ट की मदद से ही बनता है। अब ये, ये जो दिया है यहाँ पर उसको ध्यान से देखेंगे, ग्लूकोज, ग्लूकोज कन्वर्ट किया होता है प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन में, पायरुवेट में कन्वर्ट होता था। ये चाहे एनारोबिक हो या एरोबिक हो, दोनों में हो, ये कॉमन, ये कॉमन पाथवे यहाँ तक कॉमन है, ठीक, समझ आ गया। उसके बाद देखते हैं, ये देखो आपको बुक में दिया है, इसको खोलकर जरूर बैठे है ना। ये क्या दिया है, माइटोकॉन्ड्रिया में जाता है प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन में, प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन में हो, अब माइटोकॉन्ड्रिया में हो तो क्या बनता था, क्या बनता था आप लोग को पता है, कार्बन डाइऑक्साइड, सी और एच टू ओ और एनर्जी, मतलब ये एरोबिक respiration, ये प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन में हुआ। अब देखते हैं सेकंड, जो ये वाला प्रोसेस है वो एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन है, और कहाँ हो रहा है, बोल रहा है इन मसल्स। तो मसल में क्या हो जाता है, मैं बताया था दो भाग तक करते हैं तो पायरुविक एसिड कन्वर्ट हो जाता है लैक्टिक एसिड में, तो लैक्टिक एसिड का जमा हो जाता है, स्टोर हो जाता है, जिसके कारण हमारे हाथ पैर दर्द देते हैं, ठीक है। तो लैक्टिक एसिड बन गया। अब एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में इन ईस्ट में, ईस्ट में होता है तो एथेनॉल। तो याद रखेंगे अगर प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन माइटोकॉन्ड्रिया में हुआ तो कार्बन डाइऑक्साइड वाटर एनर्जी बनेगा, अगर मसल्स में हुआ एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में तो लैक्टिक एसिड, या अगर ईस्ट में हुआ एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में तो एथेनॉल बनता है, ठीक है, इसको याद रखेंगे, ठीक। अब ह्यूमन में respiration कैसे होता है ये, ये देखते हैं। तो respiration में कौन-कौन से पार्ट मतलब रिस्पॉन्सिबल होते हैं या पार्टिसिपेट करते हैं उसको देखते हैं, ठीक है। तो इसमें नॉस्ट्रिल्स जो न-, न-, हमारा नोज होता है वो, उसके बाद नेजल कैविटी, उसका नेजल कैविटी, उसके बाद फेरिंग्स, उसके बाद larynx, trachea, bronchi, bronchioles, lungs and diaphragm, ये सभी पार्ट्स क्या होते हैं पार्टिसिपेट करते हैं। आप लोगों को देख लेंगे डायग्राम में कहाँ पर कौन सा पार्ट होता है, ठीक है। तो पहला होता है नजल कैविटी, ठीक है। उसके बाद होता है ओरल कैविटी, एपिग्लॉटिस, क्या होता है सभी इलेवंथ में अच्छे से पढ़ते हैं हम लोग। मेन पार्ट देखेंगे नजल कैविटी, उसके बाद आता है फेरिंग्स। जो फेरिंग्स होता है कॉमन पार्ट होता है, जो भोजन करते हैं और नाक जो हमारा नोज है वो दोनों जहाँ जिस पॉइंट पर मिलते हैं वो फेरिंग्स होता है। तो pharynx is a common pathway between, मतलब क्या है food and respiratory system, ठीक है। उसके बाद देखता है लैरिंग्स होता है। लैरिंग्स क्या होता है बच्चों, मतलब जो हम आवाज़ आ रहा है बोल रहे हैं वो लैरिंग्स की ही सहायता से आ रहा है आवाज़, है ना, जो बोल रहा हूँ वो लैरिंग्स के ही सहायता से आता है, ठीक है। उसके बाद आता है ट्रैकिया। ट्रैकिया में ना ये देखो ये लाल कलर का आप लोग को ट्रैकिया में एक स्ट्रक्चर दिख रहा होगा, वो क्या होता है, एक रिंग होता है, रिंग होता है, ताकि ट्रैकिया में इस प्रकार रिंग इसलिए पाया जाता है ताकि वो कोलैप्स ना हो, चिपक ना जाए, पिचक ना जाए, ऐसा बोलते हैं ना, वो होता है, ठीक है। उसके बाद ब्रोंकाइल्स, ये दो भाग में डिवाइड हो गया, राइट एंड लेफ्ट में। उसके बाद लास्ट में आता है एल्वियोलाई आता है, ठीक है, समझ आ गया। उसके बाद देखते हैं कैसे होता है, कैसे एयर मतलब सांस लेते हैं तो वा-, वायुमंडल या एटमॉस्फेयर का ऑक्सीजन हमारे बॉडी में कैसे इंटर करते हैं देखते हैं। Air enter through the nostril, nostril की सहायता से एयर इंटर करता है। The hair and mucus trap the dust particle, it then passes through the pharynx, larynx, trachea, bronchi and enter the lungs. क्या होता है, एयर होता है नॉस्ट्रिल के थ्रू क्या होता है इंटर करता है, और उस एयर में कुछ डस्ट पार्टिकल हो सकते हैं, है ना, हो सकता है। तो हमारे नोज़ में क्या पाया जाता है, हेयर पाया जाता है, हेयर। तो क्या करता है, हेयर पाया जाता है और क्या पाया जाता है, म्यूकस पाया जाता है, है ना। वो दोनों क्या करते हैं, जो डस्ट पार्टिकल है तो उसको ट्रैप कर लेते हैं, पकड़ लेते हैं, चिपक जाता है फिर, ठीक है। जिसका नाम प्योर, जो मतलब शुद्ध हवा ही हमारे फेरिंग्स, लैरिंग्स, ट्रैकिया और लंग्स में जाता है, ठीक है। The trachea has a ring, देखो याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Trachea has ring of cartilages which prevent it from collapsing, जो अभी बताया वही है, when there is no air in the trachea, ठीक है। दो अगर वो रिंग नहीं पाया जाएगा तो वो क्या हो जाएगा, कोलैप्स हो जाएगा, तो ट्रैकिया में कोई भी एयर इंटर नहीं कर पाएगा, ठीक है, जिससे लंग्स के पास भी नहीं जा सकेगा, ठीक है। डायग्राम को अच्छे से देखेंगे, मैं जो डायग्राम दे रहा हूँ देखो, नेजल कैविटी, ओरल कैविटी, लैरिंग्स दिख रहा है, है ना, उसके बाद ट्रैकिया है, उसके बाद दो भाग में डिवाइड हो गया, उसके बाद लास्ट में दिखता है एल्वियोलाई। देखो यहाँ पर मैग्नीफाई किया गया है, इसको मैग्नीफाई करेंगे तो अंदर में दिखता है एल्वियोलाई। अब एल्वियोलाई कौन सा पार्ट होता है, alveoli is the main part of transfer, मतलब बोल सकते हैं एक्सचेंज ऑफ गैस बिटवीन किसके बीच, किसके बीच, एल्वियोलाई मतलब लंग्स के बीच और हमारे जो ब्लड वेसल्स है मतलब ब्लड के बीच, अब क्या होता है, एक्सचेंज ऑफ गैसेस होता है, ठीक है। उसके बाद देखते हैं एल्वियोलाई, एल्वियोलाई क्या होता है देखेंगे, ठीक है। द ब्रोंकाई, ब्रोंकाई मतलब किसको बोल रहे हैं, ब्रोंकाई, ब्रोंकाई किसको बोल रहे हैं, ये वाला पार्ट को, जहाँ पर ये दोनों पार्ट क्या हो रहा है, डिवाइड हो रहा है। देखो यहाँ पर लिखा है ब्रोंकाई, ठीक है। तो ये हो गया the bronchi divide into smaller tube called bronchioles, फिर से वो डिवाइड हुआ तो उसको ब्रोंकियोल्स बोलते हैं, which in in tiny sac like called alveoli. मतलब वहाँ पर देखो ब्रोंकाई डिवाइड होता है ब्रोंकियोल्स में, ब्रोंकियोल्स के टर्मिनल में एक सैक लाइक स्ट्रक्चर पाया जाता है, या फिर बोल सकते हैं बलून लाइक स्ट्रक्चर पाया जाता है, उसको बोलते हैं एल्वियोलाई बोलते हैं। The alveoli is supply with blood vessels through which exchange of gas takes place. The alveoli helps to increase the surface area of the exchange of gases. मतलब क्या होता है, ये क्या करता है, ब्लड वेसल्स के साथ गैस का एक्सचेंज करता है। मतलब जो एटमॉस्फेयर के थ्रू क्या क्या आया है, ऑक्सीजन आया है, वो एल्वियोलाई में गया, और वो एल्वियोलाई में गया तो उसके बाद जो ब्लड में जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है, मतलब जिसमें ऑक्सीजन की कमी है, वो क्या करता है, उसके पास कार्बन डाइऑक्साइड है, तो कार्बन डाइऑक्साइड को कौन ले लेता है, एल्वियोलाई ले लेता है, और एल्वियोलाई अपना ऑक्सीजन किसको दे देता है, ब्लड वेसल्स यानी कि ब्लड को दे देता है, ठीक है। यही पार्ट यहाँ पर बोला गया है। The lungs the passes divide into smaller and tube which final terminated balloon like structure, जो NCERT में का पॉइंट है ये, ठीक है, वही पॉइंट बोला है जो यहीं पर है वही सी को है, ठीक है। It provide surface area which exchange gas take place. देखो यहाँ पर मैं डायग्राम से ही एक बार डायग्राम से एक बार फिर से बता दे कि यहाँ से आया, फिर देखो ब्रोंकाई, उसके बाद फिर से डिवाइड होता है ब्रोंकियोल्स में, ठीक है, ये हो गया ब्रोंकियोल्स। अब ब्रोंकियोल्स के अगर लास्ट देखो उसके लास्ट टर्मिनल में क्या होता है, एल्वियोलाई होता है। क्या होता है, एल्वियोलाई। अब इसी एल्वियोलाई क्या होता है, ये एल्वियोलाई मैं डायग्राम दिखाऊंगा आप लोगों को, फिक्र मत करिए। ये ब्लड वेसल से लिपटा हुआ होता है। अब ब्लड वेसल में डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, वो क्या कर देता है, एल्वियोलाई को दे देता है, और इसके बाद ऑक्सीजनेटेड ब्लड है उसको क्या दे देता है, ब्लड वेसल्स को दे देता है ऑक्सीजन को, ठीक है, समझ आ गया। उसके बाद देखते हैं, देखो एल्वियोलाई का डायग्राम ठीक से देखेंगे ये पूरा एल्वोलाई है, जो गुच्छा दिख रहा है ना, ये पूरा क्या है, ये पूरा एल्वोलाई है ये, ठीक है, ये पूरा क्या है, ये एल्वोलाई है। देखो ये पूरा ब्लड वेसल से लिपटा हुआ है, देखो पूरा ट्यूब से क्या हुआ, लिपटा हुआ है। अब यहाँ से आया, यहाँ से बाहर से आया ऐसे नया क्या हुआ, ऑक्सीजन आया, ठीक है, ऑक्सीजन यहाँ से आया। अब इसके पास है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, क्या करता है ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को एल्वोलाई को दे देता है, मतलब सी ओ टू को दे देता है, ठीक है। अब इसके पास जो एल्वोलाई है उसके पास क्या है, ओ टू है, तो उसको ओ टू को ये फिर से ब्लड वेसल्स को दे देता है। इस प्रकार से प्यूरिफिकेशन होता है, ब्लड का शुद्धिकरण ऐसी होता है। The alveoli supply with blood vessels through which exchange of gas takes place. The alveoli help to increase the surface area for exchange of gas. यही चीज़ है, बार बार वही चीज़ को बोला गया है। अब उसके बाद देखते हैं मैकेनिज्म, देखते हैं मैकेनिज्म ऑफ ब्रीथिंग, कैसा प्रक्रिया, प्रक्रिया बोलते हैं, क्रियाविधि ऑफ ब्रीथिंग है ना, जो सांस लेने की प्रक्रिया वो कैसी होती है देखते हैं। इसमें कौन कौन से ऑर्गन पार्टिसिपेट करते हैं मैं बता दिया हूँ कैसे होता है। देखिए व्हेन वी ब्रीथ, हम इन एयर, हम लोग क्या करते हैं, सांस लेते हैं, है ना। The muscles of the diaphragm contract, जो हमारा डायफ्राम होता है वो कॉन्ट्रैक्ट करता है। जैसे देखो यहाँ पर देखो एयर क्या कर रहा है, इंटर कर रहा है यहाँ पर, तो देखो यहाँ पर लिखा है डायफ्राम कॉन्ट्रैक्ट, कॉन्ट्रैक्ट मतलब ये नीचे की ओर आएगा, कैसे आएगा, ये नीचे की ओर आएगा। एंड मूव्स डाउनवर्ड, देखो डाउनवर्ड बोला है डायफ्राम नीचे की ओर जाता है। एंड चेस्ट कैविटी एक्सपैंड, और हमारा जो चेस्ट होता है वो फूल जाता है। जैसे आप लोग सांस लेकर देखो, अंदर ले एयर को, क्या होता है ऐसे, तो क्या हो जाता है, चेस्ट क्या हो जाता है, बाहर आ जाता है, एक्सपांड करता है। And air enters into the lungs, फिर उसके बाद एयर क्या हो जाता है, हमारे लंग्स के अंदर चला जाता है। ये हो गया अंदर आने की प्रक्रिया। उसके बाद जब एयर को बाहर लेते हैं, सांस ले लिया, उसको अब छोड़िए, ठीक है, तो when we breathe out air, मतलब एयर को जब बाहर निकालते हैं, the air sorry the muscles of the diaphragm relax, तो डायफ्राम क्या हो जाता है हमारा, रिलैक्स हो जाता है। तो पहले ले रहे थे तो कॉन्ट्रैक्ट हुआ, अब जब छोड़ रहे हैं तो डायफ्राम क्या हो जाता है, रिलैक्स। तो देखो यहाँ पर डायफ्राम क्या लिखा है, रिलैक्स, और कहाँ चला जाता है, अपवर्ड चला जाता है, ऊपर की ओर चला जाता है। एंड चेस्ट कैविटी क्या हो जाता है, कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है, मतलब सिकुड़ जाता है। And air go out of the lungs, क्या हो जाता है फिर हमारा जो एयर है जो लंग्स में था, जो डीऑक्सीजनेटेड वाला, मतलब कार्बन डाइऑक्साइड एक प्रकार से बोल सकते हैं, वो बाहर चला जाता है। ठीक है, समझ आ गया। उसके बाद देखते हैं एक डायग्राम देखते हैं, सिंपल डायग्राम है ये, this is the last point है ना। कैसे हो रहा है देखो, इनहेलेशन मतलब अंदर लेना, एक्सहेलेशन मतलब बाहर, ठीक है। तो हम लोग इन एयर को इंटर किए यहाँ पर, तो देखो डायफ्राम क्या हो जाता है, नीचे की ओर चला जाता है, और चेस्ट क्या हो जाता है, एक्सपांड होता है। तो चेस्ट क्या हो जाता है, फूल गया, फैल गया, एक्सपांड हो गया। अब इसमें क्या कर रहे हैं, देखो एयर क्या हो रहा है, बाहर निकल रहा है, तो क्या हो रहा है, चेस्ट क्या हो रहा है, दब रहा है, मतलब सिकुड़ गया। देखो यहाँ पर फूला हुआ चेस्ट यहाँ पर दब गया, और ये जो डायफ्राम है वो भी क्या हो गया, रिलैक्स हो गया, और इस कारण हमारा चेस्ट क्या हो गया, सिकुड़ गया। तो इस प्रकार से पूरा respiration अपना कंप्लीट होता है। कैसा लगा चैट सेक्शन में ज़रूर बताएं, कुछ भी डाउट होता है कहीं पर भी तो आप लोग पूछ सकते हैं बेझिझक। अब नेक्स्ट लेक्चर में हम देखेंगे ट्रांसफॉर्मेशन मतलब ट्रांस है ना, ट्रांसफॉर्मेशन मतलब सर्कुलेटरी सिस्टम को देखेंगे, जिसमें हम लोग बात करेंगे हार्ट, ठीक है। एक चीज को बात करेंगे जो ये Life process मतलब जो हमारे जीवन के लिए क्या क्या इंपॉर्टेंट है, खाना है, respiration है, ब्लड है, हार्ट है, ये सभी चीज़ के एक्सक्रीटरी सिस्टम है, उस सभी के बारे में बात करेंगे। कैसा लगा चैट सेक्शन में जरूर बताएं, और आप लोग हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।